नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करेंगे IEX stock के बारे में, यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के शेयर के बारे में। इस स्टॉक में आपने पिछले कुछ दिनों में काफ़ी बड़ी गिरावट देखी। ये स्टॉक लगभग 318 का 52 वीक हाई लगा के आप सभी को अभी 165 के लेवल्स पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। ऑलमोस्ट 45-50% डाउन है अपने हाई से। एंड ये स्टॉक अभी भी दोस्तों जो इसका आप देखने देखेंगे तो अभी भी कोई सस्ता नहीं है ये वैल्यूएशन वाइज। क्या ये स्टॉक खरीदने के मौके दे रहा है आप सभी को, या फिर ये स्टॉक से निकल जाने का समय आ चुका है अब? इसके बारे में आप सभी के साथ बात करूंगा थोड़ी सी डिटेल में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, समझ में आए, पसंद आए तो प्लीज़ आप इसको लाइक भी कर दो, कर दो यार, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज दोस्तों, इस स्टॉक का मार्केट कैप लगभग 14,800 करोड़ का है। इस स्टॉक का 52 वीक हाई, 52 वीक लो आप सभी को पता है। इसकी बुक वैल्यू पर शेयर जो है सात रुपये, यानी सेवन रुपीज़ की इसकी बुक वैल्यू पर शेयर है। एंड ये स्टॉक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट काफ़ी महंगा ट्रेड कर रहा है अगर आप देखें तो। एंड सात आठ रुपए की बुक वैल्यू पर शेयर के सामने ये स्टॉक अभी आपको 166 यानी 20 टाइम्स से भी ज़्यादा ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। ठीक है, स्टॉक का पीई 48 के पीई पे ट्रेड कर रहा है, तो कोई सस्ता शेयर नहीं है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया इतना करेक्ट होने के बावजूद भी। अब इस स्टॉक की अच्छी बातें क्या हैं वो देख लीजिए आप। Company is almost debt free, company has delivered good profit growth of 24.2% CAGR over last five years. तो काफ़ी अच्छी प्रॉफिट ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने पिछले पाँच सालों में। Company has good return on equity track record three years का 46% का है। मैं आपको एग्जैक्टली बताऊं तो कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 48.6% है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 63% है, जो कि बहुत शानदार होता है। तो अभी तक तो बहुत अच्छा लग रहा है। अब आगे बात करें, company has been maintaining a healthy dividend pay out of 52.4% का, जो इसकी फेस वैल्यू उसके अकॉर्डिंग अगर आप चेक करोगे तो। अब खराब चीज़ें क्या हैं, वही इसके वैल्यूएशंस खराब हैं दोस्तों। Stock is trading at 21.6 times to its price to book value. तो वही जो मैंने आपको बताया मोर देन 20 टाइम्स की प्राइस टू बुक वैल्यू पे अगर एग्जैक्टली देखें तो 21.6 टाइम्स की ये प्राइस टू बुक वैल्यू पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। Debtor days have increased from 26.3 to 74.9 days. तो जो इनका डेटर का दिन है वो पहले 26 दिन होते थे, अभी चौहत्तर पचहत्तर दिन हो गए ऑलमोस्ट, तो ये काफ़ी ख़राब है। तो ये दो चीज़ें नेगेटिव हैं। अब स्टॉक के पैट के बारे में बात करते हैं, साल दर साल देखते हैं कि कैसा कर रहा है कंपनी। तो मैं पिछले चार पाँच साल से कंपेयर करता हूँ 2017 से देखता हूँ मैं। 2017 में 114 करोड़ का पैट था 2018 में 132 करोड़ का पैट हुआ 2019 में 165 करोड़, then 178, then 213, then 303 crore and काफ़ी अच्छा दिख रहा है अभी 303 करोड़ का पैट। तो कंपनी काफ़ी तेज़ी से ऊपर आ रही है, अच्छी लग रही है नंबर के हिसाब से। तो अब इसका अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी तेज ग्रो हो रहा है, लगभग 1.98 फिर 2.38, अभी 3.37% का इसका कहीं ना कहीं आपको ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा है। कैश कन्वर्शन साइकिल काफ़ी ख़राब हुई है, चार से बढ़कर सीधे 75 हो गई है, तो ये काफ़ी ख़राब है। ख़राब नहीं मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है, पहले काफ़ी अच्छी थी, अभी उसके मुकाबले काफ़ी ख़राब हो गई है। इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो एफ I I लगभग 20.77% होल्ड करते हैं, जो पहले 27% होल्ड करते थे। तो एफ I I ने अपनी तेजी से एक पोजीशन को कम करा है। वहीं डी I I की बात करें तो 19.48% से बढ़ाकर 21.65% कर दिया है डी I I ने। पब्लिक की बात करें तो इनका इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ा है, 53% से बढ़कर 57% की होल्डिंग हो गई है अभी। And retail investors sorry others की बात करें तो कुछ भी नहीं बचा, यही था सारा कुछ। अब इस स्टॉक के बारे में फाइनल टच देने की कोशिश करते हैं कि कैसा लग रहा है स्टॉक। तो स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों, मुझे लगता है आने वाले समय में ये स्टॉक काफ़ी आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। हाई मार्जिन वाला स्टॉक है, लगभग 85% के मार्जिन क्लॉक करता है। मोनोपोली ऑलमोस्ट इनका मार्केट शेयर अराउंड 90 टू 95% का मार्केट शेयर है अपने फील्ड में। तो मुझे लगता है ये स्टॉक आपकी पोर्टफोलियो का अगर हिस्सा है तो बिल्कुल आप बने रह सकते हैं। अगर पाँच साल का व्यू देते हैं तो यहाँ से ये स्टॉक थ्री टाइम्स भी हो सकता है, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न्स होंगे, क्योंकि ऊपर से गिरा भी काफ़ी तेज है एंड भागा भी काफ़ी तेज था। बट मुझे लगता है ये स्टॉक लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का हिस्सा होना चाहिए। शॉर्ट टर्म के लिए बात करें तो 176 के ऊपर जब भी निकलेगा ये स्टॉक 196 तक जाएगा। तो ये ओवरऑल मेरा व्यू होगा IEX के स्टॉक को लेकर। होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.